हाय, मैं prashant, आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं कि कैसे आप सपोर्ट और resistance लेवल के बेसिस पे ट्रेड करेंगे, यानी how to trade based on support और resistance लेवल। तो यहाँ पे हम निफ्टी के 15 मिनट के चार्ट को देखते हैं। अगर आप निफ्टी के 15 मिनट के चार्ट को देखें तो ये आपका लाइव चार्ट है और अभी निफ्टी आपका जो ट्रेड कर रहा है वो 17,300 के लेवल के करीब ट्रेड कर रहा है। और यहाँ पे हमने कुछ सपोर्ट और resistance लेवल ऑलरेडी ड्रॉ कर रखा है, देख सकते हैं। यहाँ पे आपका 17,400 है, वो आपका resistance के रूप में काम करेगा निफ्टी के लिए। उसके ऊपर 17,500 भी, ये भी आपका resistance के रूप में काम करेगा निफ्टी के लिए। और यहाँ पे आपका 17,300 भी, ये भी आपका resistance के रूप में काम करेगा। नीचे अगर मैं बात कर लूँ तो 17,200 ये आपका सपोर्ट के रूप में काम करेगा निफ्टी के लिए, क्योंकि कल निफ्टी इसके ऊपर ओपन हुआ था और आज भी इसके ऊपर ही गैप अप ओपन दिया। और उसके नीचे आपका 17,000 का लेवल भी एक अल्टीमेट सपोर्ट के रूप में काम करेगा, जहां से निफ्टी ने कल रिवर्सल लिया था। तो ये सारा सपोर्ट और resistance लेवल हमने कहां से ड्रॉ करके निकाला, ये सारा सपोर्ट और resistance लेवल हमने ऑप्शन चेन से निकाला। आगे हम ऑप्शन चेन के चार्ट पे आपको ले जाके दिखाऊंगा। उससे पहले निफ्टी जो अभी ट्रेड कर रहा है आपका 17,300 के लेवल पे, ये भी आपका एक resistance लेवल है। तो क्या निफ्टी 17,300 के resistance लेवल को अभी ब्रेक करेगा या नहीं करेगा? उससे पहले अगर मैं देख लूँ तो यहाँ पे आपका एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पाँच बार, पाँच बार लगभग ये 17,300 के लेवल को टच किया और उसको ब्रेक नहीं कर पाया, वहाँ से वापस नीचे लौट गया। तो यहाँ पे भी उम्मीद करेंगे कि निफ्टी इसको ब्रेक नहीं करेगा। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, 17,300 के लेवल पे हम सेल करेंगे 17,300 या फिर उससे 2 3 4 पॉइंट ऊपर सेल करेंगे। स्टॉप लॉस यहाँ पे हम 17,350 यानी मिनिमम 50 पॉइंट का रखेंगे। और एक और लेवल को देखें तो इसके करीब भी हम स्टॉप लॉस रख सकते हैं। तो यहाँ पे अब हम निफ्टी के ऑप्शन चेन को देखते हैं। देख सकते हैं निफ्टी अभी आपका 17,290 के लेवल पे ट्रेड कर रहा है। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि हमने जो सपोर्ट लेवल और resistance लेवल चार्ट पे ड्रॉ किया था वो कहाँ से आया था। यहाँ पे अगर आप देखें तो 17,300 लेवल पे 60 लाख के करीब कॉल राइटर्स दिखेंगे, 400 के लेवल पे 42 लाख के करीब कॉल राइटर्स दिखेंगे और 500 लेवल पे 67 लाख के करीब कॉल राइटर्स दिखेंगे। तो यहीं से मुझे 17,300, 400 और 500 एज ए resistance मिला था। 17,200 के लेवल पे देखें तो 58 लाख के करीब पुट राइटर्स दिखेंगे और 17,000 के लेवल पे देखें तो 62 लाख के करीब यहाँ पे आपके पुट राइटर्स दिखेंगे। तो ये दोनों लेवल 17,000 और 17,200 सपोर्ट के रूप में काम करेगा। तो यहाँ पे हमने सपोर्ट और resistance लेवल सारा कुछ ऑप्शन चेन से डिराइव किया था मार्केट ओपन होने से पहले। यहाँ पे अभी जिस लेवल पे निफ्टी ट्रेड कर रहा है वो है आपका 17,300 का लेवल।
यहाँ पे अगर आप गौर करें तो पुट की तरफ सिर्फ 32 लाख के करीब पुट राइटर्स हैं और 20 लाख के करीब पुट राइटर्स का एडिशन आज हुआ है। वहीं अगर हम 17,300 के लेवल पे देखें तो यहाँ पे आपको लगभग 60 लाख के करीब कॉल राइटर्स दिखेंगे, जहाँ पे 14 लाख के करीब एडिशन कॉल राइटर्स का आज ही हुआ है। 17,300 के लेवल पे जितने पुट राइटर्स हैं उसके डबल के करीब यहाँ पे आपके कॉल राइटर्स हैं, इसलिए अभी के लिहाज से हमें 17,300 का लेवल ब्रेक होता हुआ नहीं दिख रहा। तो ऑप्शन चेन से हमें और कॉन्फिडेंस मिला कि यहाँ पे आप सेल साइड की तरफ जा सकते हो। अगर यहाँ पे पुट की तरफ ओपन इंटरेस्ट बढ़ता है और कॉल की तरफ ओपन इंटरेस्ट कांस्टेंट रहता है, यानी कॉल की तरफ ये 60 लाख के करीब ही रहता है या फिर यहाँ पे घटता है और ये आपका 40 टू 50 लाख के करीब ओपन इंटरेस्ट हो जाता है, तो फिर थोड़ा बहुत चांसेस रहेगा कि 17,300 के लेवल को ब्रेक करके ऊपर जा सकता है। लेकिन ऐसा कुछ हमें ऑप्शन चेन से अभी करंट सिचुएशन में ऑप्शन चेन से हमें नहीं दिख रहा। तो यहाँ पे हमने निफ्टी में सारा कुछ डिसाइड कर लिया। मैं बैंक निफ्टी पे आता हूँ। बैंक निफ्टी के 15 मिनट का चार्ट है, यहाँ पे भी देख सकते हैं जो 36,000 है वो एक मेजर रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रहा है। पहला रेजिस्टेंस लेवल ये है, उसके बाद अगला जो रेजिस्टेंस लेवल है वो है आपका 36,500। तो यहाँ पे हमने दो रेजिस्टेंस लेवल ड्रॉ किया, दोनों जो हमने रेजिस्टेंस लेवल फाइंड किया ऑप्शन चेन से ही फाइंड किया। सपोर्ट लेवल की बात करें, सपोर्ट लेवल जो आपको नीचे दिख रहा है वो पैंतीस पाँच सौ के लेवल पे, उसके बाद आपको पैंतीस हज़ार के लेवल पे भी एक सपोर्ट लेवल दिख रहा है। तो सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल मैं आपको ऑप्शन चेन पे ले जाके दिखाऊंगा। और अभी जो बैंक निफ्टी आपको ट्रेड कर रहा है वो 35,800 करीब ट्रेड कर रहा है। तो यहाँ पे भी 36,000 के जो लेवल है, जो रेजिस्टेंस लेवल है, वो ब्रेक होने के चांसेस कम दिख रहे हैं। तो इसलिए 36,000 करीब अगर बैंक निफ्टी आता है तो यहाँ पे हम सेल करेंगे, यानी मेरा जो सेलिंग लेवल होगा वो 35,900 के ऊपर अगर यहाँ पे मुझे बैंक निफ्टी मिल जाता है तो यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ जाना प्रेफर करेंगे। स्टॉप लॉस 36,100 का, यानी 100 पॉइंट ऊपर रेजिस्टेंस लेवल से हम स्टॉप लॉस रखेंगे। और टारगेट प्राइस की बात करें तो ये जो आपका इंटरमीडिएट पॉइंट है ये आपको निफ्टी में भी होगा, वो मैं आपको आगे दिखाऊंगा। तो ये हमारा यहाँ पे टारगेट प्राइस हो जाएगा निफ्टी के लिए, यानी 35,700 करीब यहाँ पे हमारा टारगेट प्राइस होगा। तो यहाँ पे हमने एंट्री पॉइंट, स्टॉप लॉस, कहाँ पे सेल करना, टारगेट प्राइस क्या होगा, सब कुछ यहाँ पे हमने डिसाइड कर लिया है। और अगर अभी आप देखें तो निफ्टी आपका 35,850 करीब ट्रेड कर रहा है, यानी यहाँ से ये लगभग आपका 50 पॉइंट से और ज़्यादा का अपसाइड मूव दिखाएगा, तभी यहाँ पे हम क्या करेंगे, सेल साइड की तरफ जाना वो ज़्यादा प्रेफर करेंगे। 900 से नीचे हम सेल नहीं करेंगे, मार्केट को अपने पास आने देंगे, तभी यहाँ पे हम सेल करेंगे। तो चलिए यहाँ पे अब हम इसके ऑप्शन चेन को देखना चाहेंगे। तो अगर हम यहाँ पे बैंक निफ्टी के ऑप्शन चेन को देखें तो अभी आपका 35,830 करीब ट्रेड कर रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं 36,000 के लेवल पे लगभग आपको 30 लाख के करीब कॉल राइटर्स दिख जाएंगे।
36,500 के लेवल पे भी 20 लाख के करीब कॉल राइटर्स दिख जाएंगे। तो ये दोनों लेवल आपका एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस के रूप में काम करेगा। सपोर्ट लेवल की बात करो तो पैंतीस पाँच सौ के लेवल पे आपको लगभग 17.5 पुट राइटर्स दिखेंगे और वहीं 35 लाख के करीब भी आपको लगभग 19 लाख के करीब पुट राइटर्स दिख जाएंगे। तो ये दोनों आपका सपोर्ट के रूप में काम किया और ये दोनों रेजिस्टेंस लेवल है। कहाँ से मैंने ड्राइव किया था? ऑप्शन चेन से। ये क्लियर कट आपने यहाँ पे देख लिया और ये सब मैंने मार्केट ओपन होने से पहले ही कर लिया था। अब यहाँ पे 36,000 का लेवल ब्रेक होगा कि नहीं होगा हम ऑप्शन चेन से भी देखना चाहेंगे। इस लेवल पे देखें तो 30 लाख के करीब कॉल राइटर्स दिखेंगे और इधर अगर आप देखें तो सिर्फ 12 लाख के करीब पुट राइटर्स दिखेंगे, यानी पुट राइटर्स क्वांटिटी हाफ से भी कम है। और एडिशन की बात करें तो एडिशन भी यहाँ पे भी कम ही हुआ है। कॉल की तरफ 11 लाख यानी 12 लाख करीब है और पुट की तरफ सिर्फ 4.5 लाख के करीब है, यानी 36 लाख यानी 36,000 का लेवल बैंक निफ्टी में ब्रेक होने के चांसेस कम है। तो इसके करीब आता है तो यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ जाने के बारे में सोचेंगे और बैंक निफ्टी के ऑप्शन चेन ने हमें और ज़्यादा कॉन्फिडेंस दे दिया है कि यहाँ पे आप सेल साइड की तरफ जाओ। तो यहाँ पे देखिए निफ्टी के चार्ट पे वापस से आते हैं और इसको थोड़ा सा जूम करते हैं तो यहाँ पे आप एकदम क्लियर कट देख सकते हैं कि निफ्टी अभी आपका 17,300 के स्लाइटली ऊपर ट्रेड कर रहा है। यहाँ पे कैंडल स्टिक में हमें स्लाइटली स्ट्रेंथ दिख रहा है, तो कैंडल स्टिक में स्ट्रेंथ देख के आपको घबराना नहीं है क्योंकि ऑप्शन चेन कुछ और बोल रहा है। तो यहाँ पे आपको ऑप्शन चेन और टेक्निकल चार्ट दोनों कॉन्ट्राडिक्ट कर रहा है एक दूसरे से। तो यहाँ पे हम किसको ज़्यादा फॉलो करेंगे? यहाँ पे हम ऑप्शन चेन को ज़्यादा प्रेफरेंस देंगे। क्यों देंगे? क्योंकि वहाँ पे आपका पास्ट डेटा रहता है, प्रेजेंट डेटा रहता है और फ्यूचर में क्या होने वाला उसके हिसाब से भी डेटा रहता है, क्योंकि वहाँ पे बहुत सारे बायर्स राइटर्स सारे कुछ मौजूद रहते हैं। तो इसलिए यहाँ पे हम ज़्यादा डरेंगे नहीं, यहाँ पे हम सेल करेंगे और मेरा सेलिंग लेवल आ ही गया तो यहाँ पे हम सेल करेंगे 17,350 का एसएल रख के और 17,250 पहला टारगेट प्राइस रहेगा और 17,200 यहाँ पे हमारा दूसरा टारगेट प्राइस रहेगा। और यहाँ पे आपको अभी ट्रैप में भी नहीं फंसना। आप लोगों को लग रहा है कि यहाँ पे ब्रेकआउट दे दिया, हमें यहाँ पे बाई साइड की तरफ जाना चाहिए। बाई साइड की तरफ नहीं जाना, ये आपका ट्रैप बिछा रहा है, आपका डायरेक्ट नीचे नहीं आएगा। सबको पता है रेजिस्टेंस लेवल है, यहाँ पे आपको थोड़ा बहुत ऊपर जाएगा, इवन ये आपका 15-20 पॉइंट और ऊपर की तरफ जा सकता है और उसके बाद वापस से नीचे की तरफ आएगा। जैसे ही आप बाई करोगे मार्केट नीचे की तरफ आएगा। तो यहाँ पे आपको एक और काम करना, ट्रैप से नहीं बचना है। ट्रैप से हमने कैसे बच लिया? हमने ऑप्शन चेन का मदद लिया, क्योंकि यहाँ पे कैंडल स्टिक भी मुझे धोखा दे रहा, भ्रम में डाल रहा, इसलिए यहाँ पे हमने ऑप्शन चेन को देखा और वहाँ से मुझे क्लियर कट पता चल गया कि ये सत्रह तीन सौ का लेवल उतनी आसानी से ब्रेक होने वाला नहीं है। जब तक पुट राइटर्स ऐड नहीं होंगे तब तक ब्रेक नहीं होगा। और यहाँ पे ये फॉल्स मूव दे रहा है, ये आपको बस ट्रैप करने की कोशिश कर रहा है। तो ऐसे ही यहाँ पे हम सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल के बेसिस पे ट्रेड कर सकते हैं। रेजिस्टेंस लेवल ब्रेक हो रहा है या नहीं हो रहा उसका आप आइडिया टेक्निकल चार्ट और ऑप्शन चेन दोनों की मदद से लगाना पड़ेगा। अगर दोनों सपोर्ट कर रहा है, दोनों एक डायरेक्शन में जा रहा है, तभी आपका ये रेजिस्टेंस लेवल ब्रेक होगा, अदरवाइज नहीं ब्रेक होगा। देखिए ये 17,315 16 पे आ गया, आपको लग रहा है कि ब्रेकआउट आने वाला है, लेकिन अगले कुछ मिनटों में आप देख सकते हैं यहाँ पे कि आपका नीचे की तरफ आएगा। ज़्यादा नीचे तो नहीं, लेकिन एटलीस्ट ये आपका 17,250 के लेवल तक आएगा ही आएगा। 17,200 पे आ भी सकता, नहीं भी आ सकता, लेकिन 17,250 के लेवल तक आएगा ही आएगा, ऐसा ऑप्शन चेन के डेटा से भी मुझे लग रहा है। तो यहाँ पे हम ऑप्शन चेन में देखते हैं कि ऑप्शन चेन में भी क्या कुछ डेवलपमेंट हो रहा है। अगर नहीं डेवलपमेंट हो रहा है तो यहाँ पे हम कॉन्फिडेंस के साथ बोल सकते हैं कि 17,300 का लेवल ब्रेक नहीं होने वाला। तो चलिए इसके हम ऑप्शन चेन को देखना चाहेंगे। तो यहाँ पे आप निफ्टी के ऑप्शन चेन को देख सकते हैं, 17,300 के लेवल पे देखते हैं पुट राइटर्स इंक्रीज हुए हैं और ओ आई चेंज में भी पुट राइटर्स का एडिशन हुआ है, लेकिन अभी भी कॉल राइटर्स आपको लगभग 63,000 करीब है, यानी जितना पुट राइटर्स है उसके ऑलमोस्ट डबल के करीब ही यहाँ पे आपके कॉल राइटर्स बैठे हुए हैं। तो पुट राइटर्स का एडिशन जरूर हो रहा है, लेकिन कॉल राइटर्स वहीं के वहीं बने हुए हैं, कॉल राइटर्स बाहर नहीं निकल रहे। थोड़े बहुत कॉल राइटर्स बाहर निकल रहे हैं, लेकिन अभी भी क्वांटिटी में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। अगर पुट की तरफ यहाँ पे आपका ओ आई फिफ्टी लाख के करीब आ जाएगा तो यहाँ पे हम समझ सकते हैं कि लेवल ब्रेक होगा। जब तक 50 लाख के करीब ओ आई नहीं आएगा और इधर 60 लाख के करीब नहीं रहेगा तब तक 17,300 का लेवल ब्रेक होने के चांसेस कम है। यानी ऑप्शन चेन से हमने देख लिया कि 17,300 का लेवल ब्रेक होने के चांसेस कम दिख रहे हैं, इसलिए यहाँ पे हमें ज़्यादा घबराने वाली बात नहीं है। यहाँ पे हम वापस से बैंक निफ्टी पे आते हैं और ये बैंक निफ्टी का आपका 15 मिनट का चार्ट है। यहाँ पे देख सकते हैं मैंने आपको क्या बोला था, पैंतीस नौ सौ के ऊपर आपको सेल करना है और ये जो कैंडल स्टिक है पैंतीस नौ सौ करीब गया है। तो यहाँ पे बैंक निफ्टी में मेरा सेल पोजीशन जो कि है वो एक्टिव हो गया, यानी यहाँ पे भी हमने सेल पोजीशंस अपना एक्टिव कर दिया है। लेवल कौन कौन सा वापस बता देता हूँ। स्टॉप लॉस मैंने रखा था 36,100 का, यहाँ पे मैंने जो सेल किया वो लगभग 35,920 ले सकते हैं या फिर 900 भी रख सकते हैं। टारगेट प्राइस था हमारा 35,800 और 35,700 और 35,500, इन तीन टारगेट प्राइस के लिए यहाँ पे हम बैंक निफ्टी में जाएंगे। तो यहाँ पे हम बैंक निफ्टी के ऑप्शन चेन को देखते हैं, 36,000 के लेवल पे देख सकते हैं 31 लाख से ज़्यादा आपके कॉल राइटर्स हैं और पुट की तरफ देखें तो 12.5 लाख के करीब पुट राइटर्स। तो अभी भी डिफरेंस डबल से भी ज़्यादा है और एडिशन भी ज़्यादा हुआ है। मतलब बैंक निफ्टी में तो हम फुल्ली श्योर है कि 36,000 का लेवल ब्रेक होने के चांसेस बहुत कम है। कुछ देर वेट करते हैं और उसके बाद आपको बताते हैं कि जो हमने पोजीशंस लिया था उसका क्या कुछ हुआ। तो यहाँ पे हमने निफ्टी के 15 मिनट के चार्ट पे वापस से आ गए, टाइम देख सकते हैं 10:41 हो रहा है और यहाँ पे हमारा जो पहला टारगेट प्राइस था 17,250 का वो यहाँ पे हिट हो गया, यानी पहला टारगेट प्राइस इसने हिट कर दिया। और यहाँ पे मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे ट्रैप हो रहा और जो भी लोग इस ट्रैप में फंसे होंगे उनका क्या होगा, उनका यहाँ पे लॉस हुआ होगा और जो भी लोग इस ट्रैप में फंस के बाई किए होंगे उनका यहाँ पे एसएल हिट हुआ होगा। तो मैंने आपको पहले ही बताया था यहाँ पे ट्रैप हो रहा है क्योंकि ऑप्शन चेन इसके अगेंस्ट जा रहा है और ऑप्शन चेन के अगेंस्ट चार्ट मूव कर रहा है, तो ऑप्शन चेन हमें ज़्यादा सटीक इन्फॉर्मेशन देता है अगर ऑप्शन चेन और टेक्निकल चार्ट दोनों एक दूसरे को कॉन्ट्राडिक्ट कर रहा है तो। तो यहाँ पे मेरा पहला टारगेट प्राइस हिट हो गया। यहाँ पे हम क्या करेंगे, प्रॉफिट बुक करके मार्केट से निकलने के बारे में सोचेंगे क्योंकि मार्केट आपका ज़्यादातर रेंज बाउंड रहने के चांसेस हैं। वहीं निफ्टी के ऑप्शन चेन को देखें तो देख सकते हैं 17,300 के लेवल पे अभी भी आपको कॉल की तरफ 70 लाख के करीब ओपन इंटरेस्ट इंक्रीज होके हो गया, 60 लाख के करीब था, इंक्रीज होके 70 लाख करीब हो गया। और पुट में आपको 42 लाख के करीब है, मतलब पुट की तरफ ओपन इंटरेस्ट बढ़ा है, लेकिन साथ ही साथ कॉल की तरफ ही ओपन इंटरेस्ट बढ़ा है। और जैसे कॉल की तरफ ओपन इंटरेस्ट बढ़ा, प्राइस आपका नीचे की तरफ लुढ़क गया है। इसलिए मैंने आपको बोला है कि सत्रह तीन सौ का लेवल ब्रेक होने के चांसेस कम है। ये मुझे कहाँ से आइडिया मिला? ऑप्शन चेन से आइडिया मिला है। तो अभी भी आपको डेली बेसिस पे यानी ट्वेंटी नाइन्थ मार्च को ये लेवल ब्रेक होने के चांसेस कम है। तो इस तरीके से आप रेजिस्टेंस लेवल या फिर सपोर्ट लेवल के बेसिस पे भी अपना ट्रेड सेटअप ले सकते हैं। तो वापस से हम बैंक निफ्टी के चार्ट पे आ गए और बैंक निफ्टी में जो मैंने आपको बोला था टारगेट प्राइस हमारा था पहला थर्टी फाइव थाउजेंड एट, वो हिट हो गया। उसके बाद thirty five thousand seven hundred, ये दोनों टारगेट प्राइस मेरा आसानी से हिट हो गया। तो बैंक निफ्टी में भी यहाँ पे हम क्या करेंगे, अपना प्रॉफिट बुक कर लेंगे। और बैंक निफ्टी भी जो हमने रेंज बताया था उस रेंज के करीब आया, हमने सेल किया, मेरा प्रॉफिट बुक हो गया, टारगेट प्राइस हिट हो गया। तो इस तरीके से आप सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल के बेसिस पे ट्रेड कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम बैंक निफ्टी के ऑप्शन चेन पे आते हैं और बैंक निफ्टी के ऑप्शन चेन पे अभी भी देख सकते हैं थर्टी सिक्स थाउजेंड करीब आपका लगभग साढ़े पैंतीस लाख के करीब ओपन इंटरेस्ट है और पुट की तरफ ग्यारह लाख के करीब ओपन इंटरेस्ट, मतलब पुट राइटर्स जो है और भी थोड़े बहुत डिक्रीज ही किए हैं। तो यहाँ पे जो कॉल राइटर्स है और स्ट्रॉन्ग हो गए, मतलब छत्तीस हज़ार का लेवल बैंक निफ्टी में तो आज यानी ट्वेंटी नाइन्थ मार्च को ब्रेक होने के चांसेस कम दिख रहे हैं, यानी ब्रेक होने के चांसेस नहीं के बराबर ही है। तो इस तरीके से आप सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल के बेसिस पे आसानी से ट्रेड ले सकते हैं ऑप्शन चेन की मदद से। यहाँ पे आपको ऑप्शन चेन का मदद लेना पड़ेगा, ये इंपॉर्टेंट फैक्टर है जिसके बेसिस पे आप सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल डिसाइड कर सकते हैं और ये भी देख सकते हैं कि सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल ब्रेक होगा या नहीं होगा। यहाँ पे हमने रेजिस्टेंस लेवल के बेसिस पे ट्रेड किया। सिमिलरली अगर आपको निफ्टी या बैंक निफ्टी या कोई भी स्टॉक्स सपोर्ट लेवल के पास मिलता है तो आपको इसी तरीके से सपोर्ट लेवल के पास भी ट्रेड करना है। अगर आप यहाँ पे ऑप्शंस में ट्रेड करने की बात करें तो यहाँ पे आप 17,300 के पुट ऑप्शंस में ट्रेड कर सकते हैं निफ्टी में। और यहाँ पे देखिए ये प्राइस आपका 80 के करीब था और 80 से ये ऑल द वे आपका 100 करीब गया, जहाँ पे हमारा टारगेट प्राइस रहेगा, यानी यहाँ पे मेरा 20 से 25 पॉइंट का टारगेट प्राइस रहता। तो यहाँ पे हमारा जो भी था 100 का टारगेट प्राइस रहता, चाहे आप जहाँ पे भी बाई करो पुट ऑप्शंस को, और वो टारगेट प्राइस यहाँ पे इसने आसानी से हिट कर दिया। तो इस तरीके से आप ऑप्शंस में भी ट्रेड ले सकते थे, देख सकते हैं जिस टाइम पे मैंने वहाँ पे ट्रेड लिया था उस टाइम पे आप ऑप्शंस में भी आके यहाँ पे 80 करीब मिलता बाई कर सकते थे 100 का टारगेट प्राइस के लिए, और यहाँ पे आपका टारगेट प्राइस ईजिली हिट हो गया और अभी भी 100 के ऊपर ही ट्रेड कर रहा है, इवन आपको यहाँ पे 30 पॉइंट्स भी आसानी से मिल जाता। सिमिलरली आप बैंक निफ्टी में भी 35,500 के पुट ऑप्शंस में बाई कर सकते थे, 180 से 200 के करीब यहाँ पे आप बाई पोजीशंस ले सकते थे और यहाँ पे आप 300 का टारगेट प्राइस रख सकते थे, जो कि इजीली यहाँ पे आपका हिट हो जाता। और इस तरीके से आप बैंक निफ्टी के ऑप्शंस में भी ट्रेड लेके प्रॉफिट बना सकते थे। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं कि आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा कि कैसे आप सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल के बेसिस पे ट्रेड ले सकते हैं। मैंने आपको लाइव मार्केट में सारा कुछ बताया कि कैसे आप सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल के बेसिस पे ट्रेड ले सकते हैं। सो उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।